AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि Siksha Seva Chayan Ayog नियमावली, Siksha Seva Chayan Ayog से अब कैसी होगी भर्ती परीक्षा, prt, TGT, PGT भर्ती अब कब तक। चलिए क्या है अपडेट, इसको देख लेते हैं। आपको अच्छी तरह जानकारी होगी कि बुधवार को जो है राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने नए Siksha Seva Chayan Ayog को मंजूरी दे दी और Siksha Seva Chayan Ayog की नियमावली की अधिसूचना भी जारी हो गई। तो क्या है अपडेट देखते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। चलिए देखते हैं। देखिए ये है, हर 3 साल में पुनरीक्षित होगा विशेषज्ञों का पैनल। सबसे पहले तो इसी को देख लिया जाए और उस ये भी देख लीजिए कि शिक्षक भर्ती में 90% अंक लिखित परीक्षा व 10% साक्षात्कार के होंगे। Siksha Seva Chayan Ayog प्राइमरी से उच्च शिक्षा तक करेगा भर्ती। ये तो आपको मालूम ही है कि अब जितने भी शिक्षक के पद हैं सभी की भर्ती का जिम्मा जो है वो Siksha Seva Chayan Ayog का हो गया है। अब पूरे प्रदेश में एक ही आयोग होगा शिक्षक भर्ती का और उसका नाम है Siksha Seva Chayan Ayog. बहुत दिनों से इस पर टिप्पणी चल रही थी कि कब तक ये प्रारूप में आएगा अपने कार्य रूप में, लेकिन बुधवार को जो है महामहिम राज्यपाल जी ने इसे मंजूरी दे दी और तुरंत ही Siksha Seva Chayan Ayog की नियमावली की जो है अधिसूचना भी जारी हो गई। जैसा कि आप पेपर में इसमें पढ़ भी पा रहे होंगे कि प्राथमिक स्कूलों से लेकर उच्च प्राथमिक उच्च शिक्षण संस्थानों तक के शिक्षकों व अनुदेशकों की भर्ती लिखित परीक्षा के आधार पर ही होगी। 90% अंक जो है लिखित परीक्षा के और 10% अंक जो है साक्षात्कार के जोड़कर मेरिट बनाई जाएगी, मेरिट सूची बनाई जाएगी। और पारदर्शिता के लिए साक्षात्कार में न्यूनतम 40 प्रतिशत अंक और अधिकतम 90 प्रतिशत अंक ही दिए जा सकेंगे। और जहां केवल लिखित परीक्षा होगी तो वहां केवल लिखित परीक्षा के ही आधार पर मेरिट सूची तैयार की जाएगी। हालांकि ये न्यूज़ पहले की है, तो शिक्षक भर्ती में 90 प्रतिशत अंक लिखित परीक्षा के व 10 प्रतिशत अंक साक्षात्कार के होंगे। और आपको बताएं कि बहुत दिनों से इसका इंतजार था। अपना उत्तर प्रदेश ऐसा प्रदेश है कि जहां शिक्षक भर्ती के लिए आयोग ही नहीं, साल डेढ़ साल से आयोग ही गायब हो गया था। अब आयोग, हालांकि अभी भी अध्यक्ष का गठन माने नहीं नियुक्त हुए हैं फिलहाल, लेकिन नियम व प्रारूप सब जारी कर दिए गए हैं। ये भी देख लीजिए कि हर तीन साल में पुनरीक्षित होगा विशेषज्ञों का पैनल। कहने का मतलब है कि ये ऐसा आयोग होगा जहां किसी भी प्रकार की अब धांधलेबाजी करना संभव नहीं है। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग में विशेषज्ञों का पैनल हर तीन साल में पुनरीक्षित किया जाएगा। कहने का मतलब हर तीन साल में, और साथ ही पैनल में शामिल विशेषज्ञों के नाम पूरी तरह से गुप्त रखे जाएंगे। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली में यह व्यवस्था की गई है कि नियमावली में स्पष्ट किया गया है कि विशेषज्ञों के पैनल का गुप्त दस्तावेज होगा और उसे मुहर बंद लिफाफे में सचिव या उनके द्वारा अधिकृत किए गए किसी अन्य राजपत्रित अधिकारी की अभिरक्षा में रखा जाएगा। जब अध्यक्ष की ओर से लिखित रूप से मांग की जाएगी तब मुहर बंद लिफाफे को प्रस्तुत किया जाएगा। साथ ही विशेषज्ञों का पैनल हर तीन साल में एक बार पुनरीक्षित किया जाएगा। शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली में की गई व्यवस्था, विशेषज्ञों के नाम रहेंगे गुप्त, ये बहुत बड़ी बात है। पूर्व की सूची में अगर कोई विशेषज्ञ नई सूचना में शामिल किए जाने के लिए पात्र है तो उसे नए पैनल में रखा जाएगा। किसी साक्षात्कार बोर्ड में उपस्थित होने वाले विशेषज्ञ को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से निर्धारित दर के आधार पर पारिश्रमिक और शासनादेश के अनुसार यात्रा भत्ता दिया जाएगा। विशेष परिस्थितियों में उत्तर प्रदेश के बाहर से विशेषज्ञों को अनुमन्य वायुयान किराया अध्यक्ष के अनुमोदन से दिया जाएगा।
अब आयोग के पूर्णकालिक कर्मचारी की सेवाएं आंतरिक होंगी। तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट है कि शिक्षा सेवा चयन आयोग धीरे-धीरे कहिए तो अग्रसर हो रहा है। बहुत जल्द ही ये इसका माने अध्यक्ष और अन्य जो सदस्य हैं वह पैनल तैयार हो जाएगा और उम्मीद की जा रही है, जो भाई सूत्रों से पता चला है उसके अनुसार दिसंबर में हर हाल में उम्मीद है अध्यक्ष और अन्य सदस्यों के गठन की, नियुक्ति की, और उसके बाद जनवरी में टेट परीक्षा भी संभावित की जा रही है। और साथ में काफ़ी दिन से वेट कर रहे TGT PGT अभ्यर्थियों के लिए भी एक खबर है कि इनकी परीक्षा भी कर, उम्मीद की जा रही है कि हो सकता है, अभी नहीं लेकिन चुनाव के पहले उम्मीद की जा रही है कि परीक्षा हो जाए, लेकिन नियुक्ति लोकसभा चुनाव के बाद ही होगी या रिजल्ट लोकसभा चुनाव के बाद ही होगा। और नए पदों के अधियाचन की भी तैयारी की जा रही है। फिलहाल ये सारी बातें अपने नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की है। उत्तर प्रदेश में बहुत लंबे समय से जहां की शिक्षक ही आधार होता है, उसकी नियुक्ति का कोई बोर्ड ही नहीं था, तो वो उस बोर्ड का गठन हो गया है आयोग का। और उम्मीद सभी लोग रखें कि बहुत जल्द ही क्रिया में भी आ जाएगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों को भी शेयर करना ना भूलें। और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपके समक्ष कोई भी ऑथेंटिक अपडेट हो वो आप तक पहुंचती रहे। Okay, thank you.